हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल majortarget पर। तो दोस्तों आज हम लोग लेके आए क्लास टेंथ में ज्योग्राफी यानी कि भूगोल में हम लोग तीस काफ़ी महत्वपूर्ण vvi ऑब्जर्व क्वेश्चंस को देखेंगे। और ये जो तीस ऑब्जर्व प्रश्न है ना आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। और दोस्तों ये पूरा ज्योग्राफी का जो है ना पूरा निचोड़ प्रश्न को लेके आए। तो दोस्तों अगर आप भी इस बार मैट्रिक बोर्ड परीक्षा देने वाले हैं ना और ज्योग्राफी से जितने भी प्रश्न पूछे जाएंगे ना, अगर इस वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक तीस प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर लेते हैं ना तो आपकी मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में ज्योग्राफी से एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा, यानी कि सभी प्रश्न जो है ना इसी से आने वाला है। तो दोस्तों इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और दोस्तों ये सभी तीस प्रश्न जो है ना आपके एनसीईआरटी पैटर्न पर आधारित है। और दोस्तों वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आगे तक देखने के बाद आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि ये तीस प्रश्न में से पहले से आप लोग को कितना प्रश्न याद था। तो, तो आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे आज का प्रथम प्रश्न। देखिएगा आज का फर्स्ट प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या कर रहा है कि किस राज्य में वनों का विस्तार अधिक है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ उत्तर प्रदेश, बी में दिया हुआ है हरियाणा और ऑप्शन सी है मध्य प्रदेश और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ बिहार। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग बतलाने कि किस राज्य में वनों का विस्तार सबसे अधिक है। तो दोस्तों वनों का विस्तार जो अधिक है ना मध्य प्रदेश राज्य में है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों एक प्रश्न ये भी पूछे जाते हैं कि किस राज्य में वनों का विस्तार सबसे कम है। तो दोस्तों हरियाणा राज्य में जो है ना वनों का विस्तार सबसे कम है। साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे दो नंबर प्रश्न। देखिएगा दो नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि उजला सोना किसे कहा जाता है। यह भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है कपास, बी में रेशम और ऑप्शन सी है जूट और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ गन्ना। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग को बतलाना है कि उजला सोना किसे कहा जाता है। तो दोस्तों कपास को जो है ना हम लोग उजला सोना कहते हैं। और एक प्रश्न ये भी पूछे जाते हैं कि सुनहरा रेशा किसे कहा जाता है। तो दोस्तों जूट को जो है ना सुनहरा रेशा कहा जाता है। देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा क्या कर रहा है कि उजला सोना किसे कहा जाता है। तो दोस्तों वही प्रश्न है जो गलती से डबल टाइप हो गया है। तो चलिए बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। देखिए यहाँ पे चार नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। क्या कर रहा है कि भारत का सबसे पहला समाचार पत्र कौन सा है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है भारत गजट, ऑप्शन बी में आपका दिया हुआ बंगाल गजट और ऑप्शन सी है बिहार गजट और ऑप्शन डी में आपका दिया इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में काफी बार पूछा जा, तो, जा चुका है। और दोस्तों अगर ये तीस ऑब्जेक्टिव प्रश्न को देख लेते हैं ना तो आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में आपसे एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा भूगोल से। तो ये भूगोल का पूरा निचोड़ प्रश्न को आप लोग को बता रहे हैं और यही सभी प्रश्न में से आप लोग के मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन ये करा है कि भारत का सबसे पहला समाचार पत्र कौन सा है। तो दोस्तों भारत का सबसे पहला समाचार पत्र जो है ना बंगाल गजट है, इसे आप लोग को याद रखना है। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे पांच नंबर प्रश्न, ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा कंसंट्रेट होकर एक एक प्रश्न को याद कर लीजिएगा दोस्तों। देखिए यहाँ पे क्या करा है कि सर्वाधिक वर्षा होती है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन ए में आपका दिया पूर्णिया या फिर चेरापूंजी, और ऑप्शन सी में आपका दिया कोच्चि, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है माउसिन राम। तो दोस्तों सबसे ज्यादा जो वर्षा होती है ना माउसिन राम में होती है, इसे आप लोग को याद रखना है। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये मानसी राम जो है ना मेघालय में है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा छह नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या करा है कि आधुनिक सभ्यता का रीढ़ किसे कहा जाता है। तो दोस्तों ये भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है और दोस्तों आपकी मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में काफी बार पूछा जा चुका है कि आधुनिक सभ्यता का रीढ़ किसे कहा जाता है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ तांबा, बी में दिया हुआ लोहा और ऑप्शन सी है चांदी और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ मैंगनीज। तो दोस्तों लोहा को जो है ना आधुनिक सभ्यता का रीढ़ कहा जाता है क्योंकि सबसे ज्यादा जो है ना लोहा का प्रयोग किया जाता है, इसीलिए इसको हम लोग आधुनिक सभ्यता का रीढ़ कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे सात नंबर प्रश्न, ये भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या करा है कि सुंदरवन है। तो दोस्तों सुंदरवन जो है ना कहाँ पे है? ऑप्शन ए में आपका दिया कर्नाटक में या फिर पश्चिम बंगाल में, और ऑप्शन सी है केरल में, और ऑप्शन डी है महाराष्ट्र में। तो दोस्तों ये सुंदरवन जो है ना पश्चिम बंगाल में स्थित है, इसे आप लोग को याद रखना है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सभी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, एक एक प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा दोस्तों। और आपको जो भी प्रश्न याद नहीं है ना तो उस प्रश्न को अपने नोटबुक में जरूर नोट कर लीजिएगा। और दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लेना है। देखिए यहाँ पे आठ नंबर प्रश्न, ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिएगा क्या करा है कि बिहार में खाद कारखाना कहाँ है। तो दोस्तों बिहार में खाद कारखाना कहाँ है? ऑप्शन ए में आपका दिया पटना में या फिर बरौनी में, और ऑप्शन सी है मुंगेर में, ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ हाजीपुर में। तो दोस्तों बिहार में जो खाद का कारखाना है ना बरौनी में है, इसे आप लोग को याद रखना है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है और काफी बार आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा भी जा चुका है, इसलिए एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा। पूरा ज्योग्राफी का निचोड़ प्रश्न को देख रहे हैं। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा नौ नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या कराए कि निम्न में से कौन प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है कोयला, बी में दिया हुआ है प्राकृतिक गैस, और ऑप्शन सी है पेट्रोलियम, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ सौर ऊर्जा। तो दोस्तों ये प्राथमिक ऊर्जा का जो उदाहरण है ना, प्राकृतिक गैस भी प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण है और कोयला भी प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण है और पेट्रोलियम भी जो है ना प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण है। लेकिन ये सौर ऊर्जा यानी कि सोलर एनर्जी जो है ना प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा दस नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए क्या करा है कि हीराकुंड परियोजना किस नदी पर स्थित है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ गंगा नदी पर, ऑप्शन बी है यमुना नदी पर, और ऑप्शन सी में आपका दिया हुआ है महानदी पर, और ऑप्शन डी है गोदावरी नदी पर। तो दोस्तों ये हीराकुंड परियोजना जो है ना महानदी पर स्थित है, इसे आप लोग को याद रखना है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या करा है कि निम्न में से कौन व्यवसायिक फसल नहीं है। तो दोस्तों व्यवसायिक फसल जो है ना कौन फसल व्यवसायिक फसल नहीं है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ गन्ना, बी में दिया हुआ जूट और ऑप्शन सी है तंबाकू और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ गेहूं। तो दोस्तों व्यवसायिक फसल जो है ना कौन नहीं है, ये गन्ना जो है ना व्यवसायिक फसल नहीं है। इनके अलावा जूट, तंबाकू और ये गेहूं, ये तीनों जो होते हैं ना व्यवसायिक फसल होते हैं, इसे आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा बारह नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या करा है कि सीमेंट उद्योग का प्रमुख कच्चा माल क्या है। तो दोस्तों ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में बहुत बार पूछा जा चुका है। तो दोस्तों सीमेंट उद्योग का प्रमुख कच्चा माल जो है ना चूना पत्थर है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा तेरह नंबर प्रश्न क्या करा है कि भारत में सबसे पहले रेलगाड़ी किन स्टेशनों के बीच चली थी। ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन ए है मुंबई से पुणे, ऑप्शन बी में दिया हुआ पुणे से अहमदाबाद और ऑप्शन सी है मुंबई से थाने, ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है हावड़ा से खड़गपुर। तो दोस्तों भारत में सर्वप्रथम रेलगाड़ी जो है ना दो स्टेशनों के बीच चला था। वो दो स्टेशन क्या था, मुंबई से थाने के बीच चला था। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट और आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में बहुत बार पूछा जा चुका है, इसीलिए इसको अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा दोस्तों। और आपको जो भी प्रश्न याद नहीं है ना तो उस प्रश्न को अपने नोटबुक में जरूर नोट कर लीजिएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा यहाँ पे चौदह नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या करा है कि भारत के किस राज्य में सर्वाधिक चीनी मिल है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन ए में आपका दिया उत्तर प्रदेश, बी में बिहार, ऑप्शन सी है महाराष्ट्र और ऑप्शन डी में आपका दिया पंजाब। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को बतलाना है कि भारत के किस राज्य में सर्वाधिक चीनी मिल है। तो दोस्तों भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में जो है ना सबसे ज्यादा चीनी मिल है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये उत्तर प्रदेश राज्य में जो है ना गन्ना की खेती सबसे की जाती है। सबसे ज्यादा गन्ना की खेती कहाँ पे की जाती है, उत्तर प्रदेश में की जाती है। साथ में से भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा पंद्रह नंबर प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या करा है कि निम्न में से कौन छोटे पैमाने का उद्योग है। यह भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है और काफी बार आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा भी जा चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को बतलाना है कि छोटे पैमाने का उद्योग कौन है। ऑप्शन ए है चीनी उद्योग और ऑप्शन बी है कागज उद्योग और ऑप्शन सी है खिलौना उद्योग और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है विद्युत उपकरण उद्योग। तो दोस्तों सबसे छोटे पैमाने का जो उद्योग है ना वो खिलौना उद्योग है, इसे आप लोग को याद रखना है। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न देखिएगा, सोलह नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या करा है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा किस राज्य में स्थित है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ पश्चिम बंगाल में, बी में दिल्ली में और ऑप्शन सी है तमिलनाडु में और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है केरल में। तो दोस्तों नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा जो है ना कहाँ पे स्थित है? पश्चिम बंगाल में स्थित है। इसे आप लोग को याद रखना है। ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है और काफी बार आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा भी जा चुका है। दोस्तों जो भी प्रश्न आपको याद नहीं है ना तो उस प्रश्न को अपने नोटबुक में नोट करके उसे जरूर याद कर लीजिएगा और आपको जो भी प्रश्न याद हो ना तो उस प्रश्न को ऐसे ही छोड़ दीजिएगा। जो प्रश्न आपको याद होगा ना तो उस प्रश्न को ऐसे ही रिविजन करके छोड़ दीजिए। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा सत्रह नंबर प्रश्न क्या करा है कि चावल कौन सी फसल है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में बराबर पूछे जाते हैं। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ रबी और ऑप्शन बी है खरीफ और ऑप्शन सी है जायद और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ नगदी। दोस्तों ये चावल जो है ना खरीफ फसल है। ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों एक प्रश्न ये भी पूछे जाते हैं कि चावल किस राज्य में सबसे अधिक होता है? दोस्तों चावल का उत्पादन सबसे अधिक पश्चिम बंगाल राज्य में होता है। साथ में इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा अठारह नंबर प्रश्न क्या करा है कि Tata iron and steel company की स्थापना कब हुई थी? यह भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों Tata iron and steel company की जो स्थापना हुई थी ना वह 1907 ईस्वी में हुई थी। इसे आप लोग को याद रखना है। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में काफी बार पूछा जा चुका है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा यहाँ पे उन्नीस नंबर प्रश्न क्या करा है कि भारत का राष्ट्रीय पक्षी निम्न में से कौन सा है? काफी महत्वपूर्ण है और बहुत बार पूछा जा चुका है। दोस्तों भारत का जो राष्ट्रीय पक्षी है ना कौन सा है? ऑप्शन ए में आपका दिया मोर, बी में है कबूतर, ऑप्शन सी है बत्तख और ऑप्शन डी है चील। तो दोस्तों भारत का जो राष्ट्रीय पक्षी है ना मोर है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों एक प्रश्न ये भी पूछे जाते हैं कि भारत का राष्ट्रीय पशु किसे कहते हैं? तो दोस्तों भारत का राष्ट्रीय पशु जो है ना बाघ है। साथ में से भी आप लोग को याद रखना है। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या करा है कि स्वर्णिम चतुर्भुज किससे संबंधित है? तो दोस्तों स्वर्णिम चतुर्भुज जो है ना किससे संबंधित है? ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ सड़क मार्ग से, ऑप्शन बी में है जल मार्ग से और ऑप्शन सी है वायु मार्ग से, ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये स्वर्णिम चतुर्भुज जो है ना सड़क मार्ग से संबंधित है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा काफी महत्वपूर्ण है। क्या करा है कि भारत का सबसे बड़ा लौह उत्पादक राज्य कौन सा है? ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ कर्नाटक, बी में दिया हुआ गोवा और ऑप्शन सी उड़ीसा और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ झारखंड। तो दोस्तों भारत का जो सबसे बड़ा लौह उत्पादक राज्य है ना कर्नाटक है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा यहाँ पे बाईस नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि भारत में गेहूं सबसे अधिक कहाँ होता है। ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है और काफी बार आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा भी जा चुका है। तो दोस्तों भारत में गेहूं सबसे अधिक कहाँ होता है? ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है उत्तर प्रदेश में, और ऑप्शन बी है पश्चिम बंगाल में, और ऑप्शन सी में आपका दिया हुआ बिहार में, और ऑप्शन डी है झारखंड में। तो दोस्तों भारत में इस गेहूं का जो उत्पादन होता है सबसे ज्यादा ना उत्तर प्रदेश में होता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों एक प्रश्न ये भी पूछे जाते हैं कि गेहूं कौन सी फसल है? तो दोस्तों गेहूं जो है ना रबी फसल है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा यहाँ पे तेईस नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि किस राज्य में मसाला सबसे अधिक होता है। ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है और काफी बार आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा भी जा चुका है। दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया ना दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और इस तीस प्रश्न को देखने के बाद आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि ये तीस प्रश्न में से पहले से आप लोग को कितना प्रश्न याद था। तो दोस्तों क्वेश्चन ये कर रहा है कि किस राज्य में मसाला सबसे अधिक होता है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ केरल में, और ऑप्शन बी है असम में, और ऑप्शन सी है कर्नाटक में, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ पश्चिम बंगाल में। तो दोस्तों मसाला का उत्पादन सबसे अधिक जो होता है ना केरल राज्य में होता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों एक प्रश्न ये भी पूछे जाते हैं कि नारियल और काजू का उत्पादन सबसे अधिक कहाँ पे होता है? केरल राज्य में, में ही होता है, इसे आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा यहाँ पे चौबीस नंबर प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है। क्या करा है कि बिहार में रेल वर्कशॉप कहाँ स्थित है? काफी महत्वपूर्ण है। ऑप्शन ए में आपका दिया बरौनी में या फिर जमालपुर में, और ऑप्शन सी है सिवान में, और ऑप्शन डी में आपका दिया छपरा में। तो दोस्तों बिहार में जो रेल वर्क वर्कशॉप स्थित है ना जमालपुर में स्थित है, इसे आप लोग को याद रखना है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हमारा सही उत्तर हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। देखिएगा पच्चीस नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या करा है कि किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार है। तो दोस्तों ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, काफी बार आपकी मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा जा चुका है। तो दोस्तों क्वेश्चन ये खड़ा है कि किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ असम में, या फिर राजस्थान में, या फिर बिहार में, और ऑप्शन डी है उत्तर प्रदेश में। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को बतलाना है कि किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार है। तो दोस्तों असम में जो है ना खनिज तेल का सबसे विशाल भंडार है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण देखिएगा क्या करा है कि चाय पत्ती सबसे अधिक किस राज्य में होता है। काफी महत्वपूर्ण है। ऑप्शन ए में आपका जो बिहार में, या फिर उत्तर प्रदेश में, या फिर हरियाणा में, और ऑप्शन डी असम में। तो दोस्तों चाय पत्ती सबसे अधिक जो होता है ना असम में होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों एक प्रश्न ये भी पूछे जाते हैं कि कॉफी सबसे अधिक कहाँ होता है। तो दोस्तों कॉफी सबसे अधिक जो है ना कर्नाटक में होता है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है।
अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या करा है कि भारत में सबसे ऊंचा सड़क कहाँ स्थित है। ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है और काफी बार आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा भी जा चुका है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ लेह, बी में मनाली, ऑप्शन सी है दिल्ली और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ जमालपुर। तो दोस्तों भारत में सबसे ऊंचा सड़क जो है ना लेह मनाली मार्ग में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या करा है कि विश्व पर्यावरण दिवस किस दिन को मनाया जाता है। ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, काफी महत्वपूर्ण है और बहुत बार आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा भी जा चुका है। तो दोस्तों विश्व पर्यावरण दिवस जो है ना किस दिन को मनाया जाता है। ऑप्शन ए में आपका दिया पांच जनवरी को, बी में पांच अगस्त को, ऑप्शन सी पांच जून को, ऑप्शन डी में आपका दिया पांच अप्रैल को। तो दोस्तों विश्व पर्यावरण दिवस जो मनाया जाता है ना पांच जून को मनाया जाता है, इसे आप लोग को याद रखना है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिएगा क्या करा है कि कपास सबसे अधिक किस राज्य में होता है, काफी महत्वपूर्ण है और दोस्तों बहुत बार आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा भी जा चुका है। ऑप्शन ए में आपका दिया गुजरात, बी में दिया बिहार, ऑप्शन सी है उत्तर प्रदेश और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ दिल्ली। तो दोस्तों ये कपास का जो उत्पादन सबसे अधिक होता है ना गुजरात राज्य में होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये कपास जो है ना काली मिट्टी में सबसे अधिक पाई जाती है और काली मिट्टी जो है ना गुजरात में सबसे अधिक पाई जाती है और गुजरात में जो कपास का उत्पादन होता है ना सबसे अधिक होता है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे आज का अंतिम प्रश्न। देखिएगा यहाँ पे क्या करा है कि कोयला का सबसे अच्छा किस्म कौन सा है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन ए में आपका जो एंथ्रासाइट, बी में है बिटुमिनस और ऑप्शन सी है लिग्नाइट, ऑप्शन डी में आपका जो पीट। तो दोस्तों ये कोयला का जो सबसे अच्छा किस्म होता है ना एंथ्रासाइट होता है। ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों एक प्रश्न ये पूछे जाते हैं कि कोयला का सबसे खराब किस्म कौन सा है। तो दोस्तों कोयला का जो सबसे खराब किस्म है ना पीट है, इसे आप लोग को याद रखना है। और दोस्तों कोयला जो होता है ना चार प्रकार का होता है, क्या क्या होता है, एंथ्रासाइट होता है, बिटुमिनस होता है, लिग्नाइट होता है और पीट होता है, इसे आप लोग को याद रखना है। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे, देखिए यहाँ पे इकतीस नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है और ये लास्ट प्रश्न है इस वीडियो का। देखिएगा क्या करा है कि भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है, काफी महत्वपूर्ण है और काफी बार आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा भी जा चुका है। तो दोस्तों बंदरगाह उसे कहते हैं जहां पे पानी में जहाजों का स्टेशन होता है, उसको हम लोग बंदरगाह कहते हैं। तो भारत में जो सबसे बड़ा बंदरगाह है ना मुंबई में है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग काफी महत्वपूर्ण तीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देख लिया और जो तीस ऑब्जेक्टिव प्रश्न है ना आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये तीस ऑब्जेक्टिव प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर लेते हैं ना तो भूगोल से जितने भी प्रश्न पूछे जाएंगे ना तो इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं रहेगा, ये मेरा गारंटी है। इसलिए एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा दोस्तों। अगर आपको जो भी प्रश्न याद नहीं है ना उस प्रश्न को अपने नोटबुक में जरूर नोट कर लीजिएगा और आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि ये तीस प्रश्न में से पहले से आप लोग को कितना प्रश्न याद था।
अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे आज का होमवर्क प्रश्न जो स्पेशली आपके लिए लिया गया है। देखिएगा क्या करा है कि भारत का खोज किसने किया, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन ए में आपका जो मैगलन, और ऑप्शन बी है कोलंबस, और ऑप्शन सी है वास्को डी गामा, और ऑप्शन डी में आपका जो हेनरी। दोस्तों इसका जवाब जो है ना आप लोग को कमेंट बॉक्स में बताना है, और ये भी बताइएगा साथ में कि ये तीस प्रश्न में से पहले से आप लोग को कितना प्रश्न याद था। तो दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और दोस्तों इस बार आपके साथ ही जितने भी मैट्रिक और परीक्षा देने वाले हैं ना तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में एक बार जरूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों फिर मिलते हैं जल्दी अगले वीडियो पे।